आज के छोटे से वीडियो में बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और एक रिक्वेस्टेड टॉपिक के बारे आपको बताएंगे harmonics क्या होते हैं। अगर आप electrical इलेक्ट्रॉनिक के स्टूडेंट हैं तो आपने कभी ना कभी harmonic के बारे में ज़रूर सुना होगा कि हम कहते हैं कि third order harmonics, fifth order harmonics, seventh order harmonics. तो भाई ये डिफरेंट डिफरेंट ऑर्डर के harmonics है क्या एग्जैक्टली, इस harmonics को आप किस तरीके से विजुअलाइज करें और ये हमारे सिस्टम में आता कैसे है, आता है तो हमारे मशीन को किस तरीके से ये इम्पैक्ट कर रहा होता है, साथ ही साथ इसको किस तरीके से हम reduce करें, सारी जो कहानी है छोटे से वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे। तो अगर आपको ये सारी बातें जानना है तो इस वीडियो को देखते रहिए, आपको कुछ नया तो क्या बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। तो जैसा कि आपको पता है कि हमारे घरों में जो करंट आ रहा होता है, जो बड़े-बड़े कंडक्टर जो होती है ट्रांसमिशन लाइन में, उसमें अगर आप करंट देखेंगे या हमारे घरों में जो वायरिंग में जो करंट दौड़ रहा होता है वो नॉर्मली 50 हर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी में आ रहा होता है और इस 50 हर्ट्ज़ वाली करंट को हम फंडामेंटल करंट कह रहे होते हैं। और अगर आप जनरेटिंग स्टेशन में बड़े-बड़े अल्टरनेटर्स को भी देखेंगे तो जो ईएमएफ वो इंड्यूस कर रहा होता है वो 50 हर्ट्ज़ में कर रहा होता है, यानी कि हर सेकंड में जो है आपको 50 साइकिल देखने मिलेगा, जिसका मतलब होता है कि अगर उसका टर्मिनल voltage देखेंगे, उसकी पोलैरिटी देखेंगे, टर्मिनल की पोलैरिटी, तो हर सेकंड 100 बार जो है उसकी पोलैरिटी बदल रही होती है। तो इसे हम 50 हर्ट्ज़ कहते हैं और इसी voltage को हम फंडामेंटल voltage भी कहते हैं। तो harmonics का ये कहना है कि भाई ये जो करंट है, फंडामेंटल करंट है या फंडामेंटल voltage है, इसके अलावा आपके सर्किट में, आपके सिस्टम में, आपके वायर से, आपके कंडक्टर से अगर करंट फ्लो होता है किसी और फ्रीक्वेंसी में, तो वो जो एक्स्ट्रा करंट है उसे ही हम harmonic करंट कह रहे होते हैं। तो आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि मैंने आपको पीएलसीसी के बारे में बताया था, power line carrier communication system के बारे में, जहाँ पे आपने समझा था कि भाई दो सब स्टेशन आपस में कैसे कम्युनिकेट कर रहे होते हैं। तो वहाँ पे मैंने आपको ये बताया था कि ये जो बड़े-बड़े ट्रांसमिशन लाइन देख रहे हैं, ये जो बड़े-बड़े कंडक्टर आप देख रहे हैं, इसी कंडक्टर से हमारा दोनों ही सिग्नल जो है ट्रांसमिट हो रहा होता है, यानी कि जो पावर सिग्नल है वो जो 50 हर्ट्ज में जो करंट फ्लो हो रहा होता है इसी कंडक्टर से फ्लो हो रहा होता है, प्लस जो कम्युनिकेशन सिग्नल है, जो कम्युनिकेशन वाली करंट है, जो बहुत ही हाई फ्रीक्वेंसी में जिसे हम भेज रहे होते हैं, वो इसी कंडक्टर से फ्लो हो रहा होता है। तो क्या ये कम्युनिकेशन जो सिग्नल है, ये जो करंट है, इसे हम harmonics कहेंगे? क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी तो हमने देखा 50 हर्ट्ज नहीं है, काफ़ी हाई फ्रीक्वेंसी में जो हम इसको ट्रांसमिट कर रहे होते हैं। तो एग्जैक्टली इसको harmonics कहना गलत होगा, क्योंकि इन जनरल जो harmonics करंट होते हैं वो यूजलेस होते हैं, उसका कोई काम नहीं होता भाई हमारे सिस्टम को नुकसान पहुँचाने के अलावा, और हमारे जो सिस्टम की जो कैपेसिटी भी है ना, जो ट्रू कैपेसिटी, उसको वो reduce कर देता है। तो यहाँ पे तो आप देखेंगे ये जो कम्युनिकेशन सिग्नल है वो कुछ ना कुछ काम कर रहा है, वो इन्फॉर्मेशन को कैरी कर रहा है, ट्रांसमिट कर रहा है एक सब स्टेशन से दूसरे सब स्टेशन में, आपकी वॉइस को ट्रांसमिट कर रहा है। बट अगर ये जो कम्युनिकेशन सिग्नल है वो आपके सब स्टेशन के अंदर घुस जाता है तो वहाँ पे आपको पता है कि बहुत सारे electrical मशीन हमने लगा रखी हैं और सारे मशीन के लिए जो कम्युनिकेशन सिग्नल है, हाई फ्रीक्वेंसी वाली करंट है, वो harmonic करंट होगा।
और उसको जो है नुकसान पहुंचाएगा। और ये बात जो है मैंने उस वाले वीडियो में भी आपको बताया था। इसी वजह से जो है हम वेब ट्रैप लगा देते हैं। ये जो वेब ट्रैप है हमारे कम्युनिकेशन सिग्नल को सब स्टेशन के अंदर घुसने नहीं देता है और दूसरा रास्ता हम उसको दे देते हैं जहाँ पे हम सीवीटी लगा देते हैं, कैपेसिटी voltage ट्रांसफार्मर, और वही सीवीटी से होते हुए जो है उसको पीएलसीसी पैनल तक हम भेज देते हैं। उसी पीएलसीसी पैनल में इस हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल को ओरिजिनल सिग्नल में कन्वर्ट की जाती है। फिर उसके बाद उसके अंदर का जो भी डेटा है, इन्फॉर्मेशन है, वॉइस है, उसको रिकवर कर लिया जाता है। तो ये जो पूरी कहानी मैंने आपको सुनाई है इसके पीछे एक रीज़न है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं यहाँ से आपको समझाना चाहता हूँ जो अभी कुछ देर में आपको बताऊंगा। पर ये जो इतना देर से हम बात कर रहे हैं harmonics का कि जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है उसके अलावा कोई और करंट अगर दूसरे फ्रीक्वेंसी में फ्लो हो रहा है तो उसे ही जो है हम harmonics करंट कहेंगे। तो कितनी फ्रीक्वेंसी की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं और कौन कौन से फ्रीक्वेंसी में करंट फ्लो होता है तो उसे harmonics कहेंगे। तो देखिए ऐसा कुछ नहीं है, आपने अभी देखा था कि हमने सिर्फ इतना ही कहा है, बस कंडीशन यही है कि फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के अलावा कोई भी फ्रीक्वेंसी में अगर हमारा करंट फ्लो होता है तो वो जो है हमारा harmonics कहलाएगा। अगर इसका डेफिनेशन भी देखेंगे तो इसे कहा जाता है कि non fundamental component of voltage and current is known as harmonics. तो अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि यार ये जो harmonics है वो produce कैसे होता है, मतलब आता कहाँ से, क्या वो हमारा जनरेटर भेज रहा होता है और ये harmonics की वजह से हमारे सिस्टम को कैसे ये इफेक्ट कर रहा होता है। तो ये हमारा जनरेटिंग साइड से नहीं आ रहा होता है, ये हमारा लोड साइड से होता है। यानी कि अगर आप ऐसे लोड को यूज़ में ले रहे हैं जो नॉन लीनियर नेचर है, नॉन लीनियर लोड को आप यूज़ में ले रहे होते हैं। ये नॉन लीनियर लोड क्या होते हैं, ऐसे लोड जो आपके ओम्स लॉ को फॉलो नहीं करते, यानी कि जैसे जैसे आप voltage बढ़ा रहे हैं वैसे वैसे आपका करंट नहीं बढ़ रहा है। इन शॉर्ट मैं आपको बताऊँ, जितने भी आपके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस आसपास हैं तो वो सभी जो है नॉन लीनियर का ही एग्जाम्पल होता है, वो सभी नॉन लीनियर लोड है, क्योंकि उन सब के अंदर जो है पावर इलेक्ट्रॉनिक स्विच आप यूज़ कर रहे हैं, सेमीकंडक्टर डिवाइस यूज़ में ले रहे हैं, आपके कंप्यूटर में देख रहे हैं कितना सारा ट्रांजिस्टर आप यूज़ में ले रहे होते हैं। तो इन सब का अगर आप नेचर देखेंगे ना, कैरेक्टरिस्टिक देखेंगे, जैसे कि डायोड से अगर मैं एक्सप्लेन करूँ तो वहाँ पर मैंने आपको दिखाया था we I characteristic. तो जैसे जैसे आप voltage इंक्रीज़ कर रहे थे वैसे वैसे आपका करंट नहीं बढ़ रहा था। इनिशियली आपने voltage इंक्रीज़ किया, करंट नहीं बढ़ा, किया नहीं बढ़ा, किया नहीं बढ़ा, जब पॉइंट सेवन लेकर के गए तब अचानक से राइज हो जाता है। तो ये देख रहे हैं, ये जो नेचर है इसी को नॉन लीनियर नेचर कहा जाता है। पर अगर ऐसा होता है कि आपने वन यूनिट अगर voltage बढ़ाया तो वन यूनिट आपका करंट बढ़ रहा है, फिर टू यूनिट बढ़ाया तो टू यूनिट करंट बढ़ रहा है, तो ऐसा अगर नेचर होता है तो इसे हम लीनियर लोड कहते हैं। तो ये सारे जो पावर इलेक्ट्रॉनिक स्विचेस होते हैं, जब ये स्विचिंग एक्शन कर रहा होता है तो उसी वक्त जो है हमारा harmonic यानी कि हाई फ्रीक्वेंसी वाला जो है करंट जनरेट हो रहा होता है। अब देखिए ये जो हाई फ्रीक्वेंसी वाला करंट है वो आपके नॉर्मल फंडामेंटल करंट के कंपैरिजन में उतना मैग्नीट्यूड नहीं होता, वो बहुत ही कम होता है उसका मैग्नीट्यूड, पर उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो ज़्यादा होता है। और हमने ऐसा देखा कि जो करंट फ्लो हो रहा था उसका जो फ्रीक्वेंसी था आपका तीन गुना ज़्यादा था, कभी पाँच गुना ज़्यादा था, कभी सात गुना ज़्यादा था, कभी नौ गुना ज़्यादा था। और इसी तीन गुना ज़्यादा फ्रीक्वेंसी वाली करंट को हम थर्ड ऑर्डर harmonic कहते हैं। और पाँच गुना जब ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगा आपके करंट का तो उसे हम फिफ्थ ऑर्डर harmonic कहेंगे, और सात गुना ज़्यादा होगा तो सेवन्थ ऑर्डर harmonic, नौ गुना ज़्यादा होगा तो नाइन्थ ऑर्डर harmonic. और जैसे जैसे हमारे harmonic का ऑर्डर बढ़ता जाता है वैसे वैसे हमारे करंट का जो मैग्नीट्यूड है वो कम होता जाता है।
यानी कि जो सेवेंथ ऑर्डर harmonic है, नाइन्थ ऑर्डर harmonic है, इससे ज़्यादा करंट का एम्पलीट्यूड आपको थर्ड ऑर्डर harmonic में देखने मिलेगा। और इसी वजह से आपने कभी नहीं सुना होगा कि भाई हम हंड्रेड ऑर्डर harmonic की बात कर रहे हैं, वन थाउजेंड ऑर्डर harmonic की बात कर रहे हैं। हो सकता है होता हो, बट उसका करंट का जो मैग्नीट्यूड है वो इतना कम है, इतना कम है कि उसको आप नेग्लेक्ट कर देते हो, उसका इफेक्ट जो है आपको किसी भी मशीन में देखने नहीं मिलता है। तो यही कुछ जो है आपको थर्ड, फिफ्थ, सेवन्थ, नाइन्थ आपको सुनने में मिलता है। और इनमें से अगर आप पूछेंगे कि कौन सा सबसे खतरनाक है तो आपको समझ ही आ गया होगा कि भाई थर्ड ऑर्डर harmonic का जो करंट का मैग्नीट्यूड है वो ज़्यादा है, तो उसका जो इम्पैक्ट होगा वो हमारे सिस्टम में वो ज़्यादा होगा। तो ये जो इम्पैक्ट की बात हम कह रहे हैं कि कह रहे हैं कि हमारे मशीन को ये बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा, तो मतलब क्या नुकसान पहुंचाता है? तो देखिए, अगर हम मोटर की बात करें तो मोटर को मान लीजिए कि हम वीएफडी कंट्रोलर की मदद से कंट्रोल कर रहे हैं, और आपको पता है कि ये जो वीएफडी कंट्रोलर है इसके अंदर भी जो है कई सारे पावर इलेक्ट्रॉनिक स्विच को हम यूज़ में ले रहे होते हैं, यानी कि वहाँ भी जो है स्विचिंग एक्शन हो रहा होता है। तो जब भी स्विचिंग होगा तो आपका harmonics क्रिएट होगा, और अगर ये harmonics मान लीजिए आपकी मोटर के अंदर चल जाता है तो क्या क्या दिक्कतें हो सकती है। तो सबसे पहले जो आपका आयरन और कोर लॉस है वो बढ़ जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। क्यों भाई? क्योंकि आपको पता है कि ये जो कोर लॉस है यानी कि हिस्टेरिसिस और एडी current loss, ये दोनों ही जो है आपके फ्रीक्वेंसी के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है, और इस harmonics करंट की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो बहुत ज़्यादा होता है, तो यानी कि ये ज़्यादा हो रहा है, तो मोटर की जो कोर लॉस है वो भी इंक्रीज हो जाएगी। अब कॉपर लॉस भी हमारा बढ़ता है। कॉपर लॉस क्यों बढ़ता है? क्योंकि आपको पता है ये जो harmonics है वो क्या है, एक्स्ट्रा करंट है, तो एक्स्ट्रा करंट है तो जो आपका आई स्क्वायर आर लॉस है वो ज़्यादा हो जाएगा। तो ये सारे जो लॉसेज आप बढ़ रहे हैं तो ये कहाँ जाते हैं? ये सब हीट के फॉर्म में डेसिपेट हो रहे होते हैं, यानी कि गर्मी पैदा होता है, यानी कि आपका जो मोटर है वो बहुत ही ज़्यादा ओवर हीट होगा, और इतना ज़्यादा लॉस हो रहा है तो आपकी मोटर की जो एफिशिएंसी है वो भी reduce हो जाती है। इतना ही नहीं, हमारी मोटर का जो टॉर्क है वो भी reduce हो जाता है और वो पल्सेटिंग नेचर भी हो जाता है हमारे इस harmonic करंट के वजह से। तो आपको समझ में आ रहा है, और इस harmonic करंट के वजह से ही हमारा जो है harmonic voltage क्रिएट हो रहा है, और ये harmonic voltage की वजह से हमारा मोटर का जो इंसुलेशन है उस पर भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस आता है, वो वाइब्रेट बहुत ज़्यादा कर रहा होता है, और इसकी जो लाइफ है लॉन्ग टर्म में अगर देखेंगे वो भी reduce हो जाती है। तो इतना सारा दिक्कतें जो है हमें सिर्फ इस harmonic करंट की वजह से आपको देखने में मिल रहा है। तो इस harmonic को ऐसे ही तो नहीं छोड़ा जा सकता है, तो इसी वजह से जो है हम लोग काफ़ी सारे फिल्टर को यूज़ में ले रहे होते हैं जो इस harmonic को reduce कर रहा होता है। अब ये फिल्टर क्या है भाई, हम इंडक्टर कैपेसिटर को यूज़ करके बना सकते हैं। पीएलसीसी में जो मैंने आपको बताया तो सेम कहानी जो है यहाँ भी हो रहा होता है, कैसे काम करता है वो आप जाके वो वाली वीडियो देख सकते हैं, आपको एंड स्क्रीन में प्रोवाइड कर दूंगा।
तो अगर आपने
पूरी कहानी जो है अच्छे से समझी है तो आपको एक चीज़ समझ में आ गया होगा कि भाई ये टोटली डिपेंड कर रहा होता है हमारे लोड के ऊपर कि हमने जो लोड बनाया है उसको किस फ्रीक्वेंसी के ऊपर डिज़ाइन किया है। अगर आप 50 हर्ट्ज़ के अकॉर्डिंग उसको डिज़ाइन करते हैं तो उस लोड का जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी हो जाता है वो 50 हर्ट्ज़ हो जाता है। तो उसके बाद उस 50 हर्ट्ज़ के बाद कोई भी फ्रीक्वेंसी अगर आप उसके अंदर इंसर्ट करवाएंगे, करंट इंसर्ट करवाएंगे उस फ्रीक्वेंसी की, तो वो जो है harmonic की तरह ट्रीट करेगा उसको।
अब जनरली हमने देखा कि थर्ड ऑर्डर harmonic आपको देखने मिल रहा था, फिफ्थ ऑर्डर harmonic देखने मिल रहा था स्विचिंग की वजह से, और सेवन्थ ऑर्डर harmonics आपको देखने मिल रहा था। बट अगर वही कम्युनिकेशन वाला सिग्नल भी अगर इस मोटर के अंदर आप घुसा दे तो चूंकि उसकी भी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा है तो वो भी जो है हमारे इस मोटर के लिए harmonic current होगा और इसे जो है बहुत ही नुकसान पहुंचाएगा। पर इसी सिग्नल को अगर हम पीएलसीसी में भेज देते तो भाई वो तो वहाँ तो हमने उस तरीके से डिज़ाइन किया है कि उस सिग्नल को वापस से वो ओरिजिनल सिग्नल में कन्वर्ट करेगा और वहाँ से जो भी इन्फॉर्मेशन डेटा है उसको कलेक्ट कर लेगा, समझ रहे हैं। तो अगर मान लीजिए इसमें और क्लियरिटी देने के लिए मैं इस तरीके से बता रहा हूँ आपको कि मान लीजिए अगर इस मोटर को हम 150 हर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी के अकॉर्डिंग डिज़ाइन करते तो जो third harmonic जिसको हम कह रहे हैं ना, तो वो third harmonic इसका फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी बन जाता और जो 50 हर्ट्ज़ का जो करंट है वो इसका harmonic बन जाता और वो जो है हमारे मोटर को दिक्कत क्रिएट करता। इस लेवल की जो है क्लियरिटी आपके कंसेप्ट में होनी चाहिए। और अगर आपको अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आई है तो मुझे लगता है कि अब आपको इस harmonic को सुन करके डरने की ज़रूरत है या सोचने की जरूरत है यार ये harmonic आखिरकार है क्या।
तो उम्मीद आपको सारी चीज़ें जो है बढ़िया समझ में आ गई होगी। मैं बेसिक्स के हिसाब से मैंने काफ़ी कुछ जानकारी आपको देने की कोशिश की है और आप हमें इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी काफ़ी रेगुलर बेसिस में जो है वीडियो अपलोड करने की कोशिश करता हूँ जो इस चैनल पर जो है अपलोड नहीं की जाती है। लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करके बताएं, कोई सवाल रह गया हो तो हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में, टिल then take care, bye bye.